Hello dear student, welcome in ED Academy. बच्चों, इस लेक्चर में अपन स्टार्ट कर रहे हैं एक नया चैप्टर जो है reproductive चैप्टर का एक पार्ट है, जिसे अपन बोल रहे हैं reproductive health बच्चों। ठीक है, तो अपन ने थर्ड चैप्टर में यानी कि ट्वेल्थ क्लास के थर्ड चैप्टर में अपन ने reproductive सिस्टम पूरा पढ़ लिया था, ह्यूमन रिप्रोडक्शन। अब इस चैप्टर में एक छोटा सा सेगमेंट है, उसी चैप्टर से रिलेटेड सेगमेंट है। इसमें अपन ये देखेंगे कि reproductive प्रॉब्लम्स क्या क्या हो सकती है या फिर कैसे रिप्रोडक्टिवली फिट रहा जा सकता है। ठीक है, तो इस चैप्टर में अपन आ, डील करने वाला है reproductive health बच्चों। ठीक, चलिए, तो reproductive health क्या है ये आपको जानना होगा। सबसे पहले तो आपको health की डेफिनेशन जाननी होगी बच्चों। health का मीनिंग क्या है? देखो, health का मीनिंग ये नहीं होता है कि आपको कोई डिजीज नहीं है। ठीक है, देखो health का मीनिंग ये कभी नहीं है कि आपको कोई डिजीज नहीं है, बस आपके अंदर कोई डिजीज नहीं है इसका मतलब ये नहीं है कि आप हेल्दी हैं। देखो health का मीनिंग क्या होता है, अगर मैं reproductive health की बात करूं तो इसका मीनिंग तो है कि all sex organ should be normal and functional. ठीक है बच्चों, लेकिन health की डेफिनेशन क्या है ये देखो, अकॉर्डिंग टू डब्ल्यू एच ओ। वैसे अगर मैं ऐसे बोलूं कि total well being of mentally, physically, emotionally and socially and absence of any kind of disease, completely क्या कहलाते हैं? कंप्लीटली कहलाते हैं health. यानी कि ये कंप्लीटली सारे फैक्टर मिलकर एक health को डिफाइन करते हैं बच्चों। तो health का मतलब ये नहीं है कि आपके अंदर कोई डिजीज नहीं है, health का मतलब ये है कि आप चारों तरह से स्वस्थ होने चाहिए। ठीक है, चाहे वो सामाजिक तौर हो, चाहे वो कोई फिजिकल कोई भौतिक तरीका हो, चाहे वो इमोशनल यानी कि भावनात्मक कोई तरीका हो। ठीक है, तो और मानसिक रूप से भी आप क्या होने चाहिए, फिट होने चाहिए। तो इन सारे तौर तौर तरीकों से आपको स्वस्थ होना ही क्या कहलाता है, स्वास्थ्य कहलाता है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर अपन reproductive health की बात करेंगे, यानी कि जननिक रूप से अपन कैसे स्वस्थ रह सकते हैं, तो वो सब अपन इसमें डील करते हैं। ठीक, तो इस पूरे चैप्टर में अपन ये देखेंगे कि अगर कोई कपल्स या ऐसे बोल सकते हैं कि जो एडल्ट है, जो रिप्रोडक्ट जिनके अंदर reproductive ऑर्गन्स मैच्योर हो जाते हैं और वो एक रिप्रोडक्शन के लिए रेडी हो जाते हैं, उनके अंदर कौन-कौन सी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। ठीक है, और उनको किन किन चीजों का ध्यान रखना होता है, अवेयरनेस के बारे में अपन पढ़ेंगे, reproductive अवेयरनेस इस चैप्टर में अपन पढ़ेंगे बच्चों। ठीक है, तो अपन बात कर रहे हैं कुछ टाइम पहले की, यानी कि अगर अभी अपन जिस कंट्री में रह रहे हैं, that means अभी अपने पास में सारी की सारी मेडिकल फैसिलिटीज अवेलेबल हैं। लेकिन अगर मैं बात करूं शुरुआती दौर की, ठीक है, जब अपन बात करें अपना देश आजाद हुआ था या फिर जहां जिस टाइम पर इतनी मेडिकल फैसिलिटी नहीं थी, उस टाइम पर क्या-क्या प्रॉब्लम डील करने को मिलती थी, क्या-क्या प्रॉब्लम फेस करने को मिलती थी एक एडल्ट पर्सन को, या फिर ऐसे बोल सकते हैं रिप्रोडक्टिवली फिट पर्सन को कौन-कौन सी प्रॉब्लम से गुजरना पड़ता था।
ठीक है, तो इस चैप्टर में अपन वही देखने वाले हैं कि क्या क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट होती थी और एक रिप्रोडक्टिव अनअवेयरनेस की वजह से क्या क्या रिजल्ट निकले, क्या क्या नतीजे निकले, क्या उससे पॉपुलेशन ग्रोथ हो गई, क्या मोर्टेलिटी वहां पर ज्यादा हो गई थी। यानी कि अगर ऐसे बहुत बात करें कि health मेडिकल फैसिलिटी नहीं है, that means क्या उसका कोई साइड इफेक्ट पड़ेगा किसी भी फैमिली पर, किसी भी जनरेशन पर, या फिर ओवरऑल कंट्री की पॉपुलेशन पर। जी हाँ, सब कुछ उसके ऊपर अफेक्ट पड़ता है। तो इस चैप्टर में अपन ये देख रहे हैं कि क्या क्या अफेक्ट पड़ता था जब मेडिकल फैसिलिटी नहीं थी और मेडिकल फैसिलिटी आने के बाद में पॉपुलेशन पर क्या इफेक्ट पड़ा है। ठीक, इसके बाद में अपन इस चैप्टर में डील करते हैं कि कैसे बढ़ती हुई पॉपुलेशन को अपन रोक सकते हैं, कैसे उसको कम कर सकते हैं, वो अपन डील करने वाले हैं। और उसके बाद में अपन देखेंगे कि ऐसे कपल्स जो रिप्रोडक्टिवली या ऐसे बोल सकते हैं कि जो एडल्ट हो चुके हैं लेकिन वो रिप्रोड्यूस नहीं कर पा रहे, कहीं ना कहीं उनके अंदर कोई ना कोई ऐसा बैरियर क्रिएट हो गया जिसकी वजह से वो रिप्रोड्यूस नहीं कर पा रहे, तो उनके लिए अपन क्या कर सकते हैं, वो सारी चीजें अपन इस चैप्टर में डील करने वाले हैं। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले अपन स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। तो ये देखो, अपन ने देखा reproductive health क्या है, ठीक है, और डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग reproductive health की डेफिनेशन, सॉरी health की डेफिनेशन क्या है वो अपन ने देखा। ठीक, तो यहां पर अपन बात करेंगे, इसमें अपन reproductive प्रॉब्लम्स और जो भी स्ट्रेटजीज है उनके बारे में अपन डील करेंगे। अब इसमें लिखा है India was the first country that indicate planning for reproductive health. Initiate लिखेंगे अपन, initiate, that initiate planning for reproductive health, यानी कि इंडिया एक ऐसी कंट्री थी जिसने reproductive health के बारे में सबसे पहले प्लान किया और तकनीक अपनाई। देखिए, India, uh, in India family planning programme were established in 1951। ठीक, तो ये भी क्वेश्चन देखो एनसीईआरटी से मैंने, अ, बहुत सारी चीजें यहाँ पर एनसीईआरटी से ली है, तो अपन बात करें एनसीईआरटी के अंदर जो जो चीजें दे रखी है उसको अपन डील कर रहे हैं यहाँ पर। ठीक है, तो, अ, इस चैप्टर के अंदर जो क्वेश्चन बनते हैं वो जनरली थ्योरेट-, ये थ्योरेटिकल पोर्शन है शुरू का, यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं। कौन सी प्लानिंग कब एस्टेब्लिश की गई थी, या फिर डेट से मतलब सन से क्वेश्चन आ सकता है कि किस ईयर के अंदर की गई थी, तो वो सब अपन ने देखा। तो इंडिया ने सबसे पहले family programme, family welfare programme start किया था कब, 1951 के अंदर। ठीक है, इसके बाद में अपन पढ़ रहे हैं आरसीएच। देखो एक वर्ड है आरसीएच, आरसीएच का मीनिंग क्या है यहाँ पर, RCH reproductive child health care programme. क्या बोलते हैं इसको, reproductive and child health care programme. बच्चों इसकी फुल फॉर्म भी आपसे पूछी जा सकती है आरसीएच की। ठीक है, तो आरसीएच की फुल फॉर्म के बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है, तो आपको पता होना चाहिए कि इसकी फुल फॉर्म क्या है। तो आपने देखा reproductive and child health care programme कब इनिशिएट हुआ था, मैंने फिर से बोला कि आपको ईयर्स के बारे में भी पता रखना है बच्चों। तो आरसीएच कब स्टैब्लिश हुआ, 1977 में। ठीक है, और फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम कब स्टैब्लिश हुआ था, 1951 के अंदर बच्चों। ठीक है, इसमें आरसीएच में किया क्या गया था, क्या इसके अंदर इंप्रूव किया गया था, तो improved programmes related reproductive area. तो आरसीएच में जो भी reproductive एरिया है उसके बारे में ध्यान दिया गया और उन एरियाज पर काम किया गया। ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं।
How aware peoples about RCH, यानी कि जो, अ, आरसीएच डेवलप किया गया, यानी कि जो भी प्लानिंग अपन ने डेवलप की है या जो भी फैसिलिटी अपन ने डेवलप की है लोगों तक कैसे पहुंचाए, तो उसके बारे में अपन ने देखा है how aware people about RCH. तो अपन ने देखा कि थ्रू द प्रिंट मीडिया, ठीक है। तो आरसीएच क्या है, आरसीएच के अंदर अपन ने अभी भी देखा, देखो लास्ट स्लाइड में फिर से आ जाते हैं अपन, कि ये एक ऐसा प्रोग्राम है जो reproductive एरिया को कवर करता है। reproductive के बारे में, reproductive, reproductive एरियाज के बारे में कैसे लोगों तक पहुंचाया जाए इन सभी चीजों को। तो अपन ने बात करी है through the print media, audio and visual media, through the government and non government agencies, by teacher, relative and social peoples, ठीक है। तो अपन बात करें ये सारे मीडियम्स है जिनके थ्रू अपन आरसीएच के, आरसीएच को क्या कर रहे हैं, वहां पर अवेयर कर रहे हैं या आरसीएच को बढ़ावा दे रहे हैं। <clears throat> चलिए, sex education which initiate in schools, proper information about reproductive organs, adolescence, किशोरावस्था बोलते हैं बच्चों, है ना, ठीक है। किशोरावस्था का मतलब ये होता है कि बच्चा मतलब जब, आ, उसकी एक पर्टिकुलर डेवलपिंग या फिर यौनारंभ या फिर ऐसे बोल सकते हैं जिसके अंदर उसके अंदर प्यूबर्टी स्टार्ट हो गई है, तो उसको बोलते हैं अपन किशोरावस्था। Safe and hygienic sexual practices, aware people to care about child postnatal care of mother and importance of breast feeding, ठीक है। ये देखो यहां पर लिखा है कि postnatal care, postnatal care, postnatal care का मतलब क्या होता है यहां पर, पोस्ट का मतलब होता है बाद में, पोस्ट का मतलब होता है आफ्टर। तो यहां पर अपन बात करें जब बच्चा जन्म लेता है उसके बाद में कैसे उसकी केयरिंग की जाए उसके बारे में भी अवेयर किया गया पीपल्स को, ठीक है। चलिए, equal opportunities for the male and female child, ऐसा नहीं होना चाहिए कि ओनली मेल चाइल्ड को ही बढ़ावा दें, मेल चाइल्ड को ही प्रायोरिटी दे अपन, फीमेल चाइल्ड को भी इक्वल प्रायोरिटी मिलनी चाहिए बच्चों, ठीक है। चलिए, अच्छा, तो ये सब कुछ किया अपन ने, तो इसका रिजल्ट क्या, रिजल्ट क्या निकला, आरसीएच का रिजल्ट क्या निकला, तो अपन देख रहे हैं increase number of infants, infants की नंबर बढ़ गई। इन्फेंट्स क्या है यहाँ पर, भ्रूण की बात करते हैं, एम्ब्रियोज की बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो उनकी नंबर बढ़ गई है बच्चों। Improvement in medical facilities for all sex related problems, ठीक है, तो मेडिकल फैसिलिटीज में इंप्रूवमेंट मिला और साथ ही साथ में क्या हुआ, decrease number of STDs. STD क्या है बच्चों, पढ़ेंगे अपन इस चैप्टर में। एसटीडी क्या है यहाँ पर, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज, एसटीडी।
जो सेक्सुअल इंटरकोर्स करने के ड्यूरिंग क्या हो सकती है, स्प्रेड हो सकती है, ठीक है। तो इसकी नंबर में क्या हो गई, यहाँ पर कमी हो गई है, नहीं डिक्रीज नंबर ऑफ एसटीडी। उसके बाद में अपन बात करें improvement of reproductive health society, तो जो सोसाइटी थी वो रिप्रोडक्टिवली हेल्दी बनने स्टार्ट हो गई, यानी कि हेल्दी सोसाइटी डेवलप हुई आफ्टर आरसीएच। तो ये अपन ने देखा कि आरसीएच के नतीजे जो है वो इस तरह से हैं। लेकिन इसका एक बहुत ही खतरनाक नतीजा ये भी निकला कि इससे पॉपुलेशन में क्या हो गया, एक्सप्लोजन हो गया, विस्फोट हुआ, ठीक है। हिंदी में बोलते हैं इसको जनसंख्या विस्फोट। जनसंख्या यानी पॉपुलेशन में क्या हो गया, अचानक विस्फोट हो गया बच्चों। विस्फोट बोले तो सडन नंबर इंक्रीज हो गई पॉपुलेशन के अंदर, ठीक है। तो ये इसका साइड इफेक्ट हुआ। अब अपन देख रहे हैं कैसे पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हुआ। तो अपन बात करें increased health facilities creates explosive impact on the growth of population बच्चों। तो पॉपुलेशन की ग्रोथ पर एक इंपैक्ट पड़ा और उससे सडन क्या हुई, अराइज हो गई population. It is due to rapid decline in mortality rate. और मोर्टेलिटी रेट में भी यहां पर, यहां पर लिखा है मदर मोर्टेलिटी रेट और इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट। तो यहां पर ये देखो एम एम आर, इसको समझो एम एम आर क्या है, यहां पर एम एम आर क्या है, ये देखो फुल फॉर्म क्या है इसकी एम एम आर की। चलिए तो मैं यहां पर लिख रहा हूं इसकी full form mother mortality, mother mortality rate. Mortality का मतलब होता है डेथ रेट। वो क्या हो गई है, डिक्रीज हुई कि इंक्रीज हुई, डिक्लाइन हो गया उसके अंदर। इसी वजह से तो अब नंबर बढ़ रही है, मदर्स की नंबर बढ़ गई। आईएमआर क्या है यहाँ पर, आईएमआर, आईएमआर का मीनिंग क्या है बच्चों, यहां पर बोलेंगे infant, infant mortality rate, infant mortality rate. तो अगर मदर की डेथ होती है या फिर ऐसे बोल सकते हैं कि मदर की जो डेथ है वो कहला रही है यहाँ पर मदर मोर्टेलिटी रेट, और जब इन्फेंट यानी कि एम्ब्रियो का बर्थ होता है और बर्थ होने के जस्ट बाद में उसकी अगर डेथ हो जाती है तो उसको बोलते हैं अपन आईएमआर यानी कि इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट बच्चों। एमएमआर आपको पता लगा mother mortality rate during parturition या डिलीवरी के टाइम पर अगर मदर की डेथ हो जाती है तो उस रेट को अपन क्या बोल रहे हैं, मदर मोर्टेलिटी रेट। और वो रेट अपन निकालते हैं पर्टिकुलर एक पॉपुलेशन पर या फिर बोल सकते हैं पर्टिकुलर नंबर पर अपन रेट निकाल रहे हैं कि सपोज अपन बात करें जनसंख्या, अपन जैसे, अ, पॉपुलेशन की बात कर रहे हैं तो एक पर्टिकुलर एरिया पर, एक पर्टिकुलर एरिया पर अपन क्या करते हैं, उसकी पॉपुलेशन चेक करते हैं कि इतने इंडिविजुअल्स पर कितने वहां पर जन्म ले रहे हैं, कितने वहां पर मर रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग अपन रेट निकालते हैं। तो सेम ये रेट भी ऐसे ही निकाली जाती है। यहाँ पर बर्थ की जगह अपन डेथ की रेट निकालेंगे, ठीक है। चलिए अब अपन बात करें कि पॉपुलेशन पर क्या साइड इफेक्ट पड़ा या फिर पॉपुलेशन की ग्रोथ कितनी हो गई थी। चलिए तो यहां पर मैं बोलने जा रहा हूं, ये देखिए The world population, the world population in 1900 कितनी थी? 2 बिलियन, जो कि 2000 के अंदर कितनी हो गई अराइज होकर 6 बिलियन हो गई बच्चों। ये डाटा आपको याद रखना है, ठीक है। इसके बाद में अगर अपन इंडिया की बात करें तो इंडियन पॉपुलेशन इन 1947 में कितनी थी? 350 मिलियन थी बच्चों, जो कि 200 में अप्रोक्स 1 बिलियन यानी कि 1 बिलियन को भी क्रॉस कर चुकी थी। तो इसको देखकर क्या पता लग रहा है, ये देखो, इसको देखकर क्या पता लग रहा है आपको, ये सिमिलरिटीज देखो यहाँ पर, इसको देखकर ये पता लगा लगता है कि every sixth person in the world is Indian. यानी कि अगर अपन 2000 का आंकड़ा देखें, यानी 2000, 2000 के अंदर अगर पॉपुलेशन का अपन पूरा का पूरा आंकड़ा अगर अपन देखते हैं, ठीक है, डाटा अगर अपन देखते हैं तो उसके अंदर अपने को क्या मिलेगा कि जो इंडिया की पॉपुलेशन है वो रैपिडली ग्रो कर गई है, रैपिडली। देखो अगर 1947 की बात करें तो यहाँ पर 350 मिलियंस थी, लेकिन अगर मैं 2000 की बात करूं तो 1 बिलियन चली गई है बच्चों। और ओवरऑल वर्ल्ड की भी, अ, पॉपुलेशन कितनी थी? 6 बिलियन थी। तो इसको देख के अपन क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, every 6 person in the world is Indian. बहुत ही फास्ट ग्रोथ हुई और इसका रीजन क्या था? आरसीएच, यानी कि मेडिकल फैसिलिटी जैसे आई वैसे ही, यानी कि मोर्टेलिटी। देखो मेडिकल फैसिलिटी आते ही एमएमआर और आईएमआर में सडन डिक्लाइन हुआ, सडन डिक्लाइन होते ही नंबर क्या हो गई, इंक्रीज हो गई। रिप्रोडक्शन तो वैसे ही हो रहा है, रिप्रोडक्शन तो पहले भी ज्यादा ही था, या फिर ऐसे बोल सकते हैं कि जो बच्चा या फिर जो मदर है उसकी डेथ हो जा रही थी, उसकी वजह से जनसंख्या जो है या पॉपुलेशन जो है वो, अ, ओवरऑल मेंटेन थी, या फिर ऐसे बोल सकते हैं कि उतनी फास्टली ग्रो नहीं कर पा रही। लेकिन जैसे बच्चों फैसिलिटी उनको मिली तो उन्होंने क्या कर लिया, यहाँ पर रैपिडली ग्रोथ करी है यहाँ पर, ठीक। चलिए, अकॉर्डिंग टू 2001 Census report the population growth rate rises about 1.7%, ठीक है। तो ये सेंसेक्स रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अपन बात कर रहे हैं कि जो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है वो कितनी है, 1.7%, यानी कि ईच 1000 इंडिविजुअल पर 17 इंडिविजुअल हर साल बढ़ रहे हैं। तो इसीलिए अपन बात कर रहे हैं, ये आपको एनसीईआरटी में दे रखा है तो याद कर लेना है। चलिए, how to aware small families, small families को कैसे अवेयर करें अपन, या फिर ऐसे बोल सकते हैं कि स्मॉल फैमिलीज फॉर्मेशन के लिए अपन लोगों को कैसे अवेयर करें, ठीक है। तो how to aware about small families, चलिए, by using contraceptive methods, advertisements, हम दो हमारे दो। 1980 के अंदर ये अपन बात करें, 1980 के अंदर ये बताया गया था कि हम दो हमारे दो का नारा चला था बच्चों, ठीक है। यानी कि इससे क्या होगा, जो पॉपुलेशन है ना वो स्टेबल रहेगी। कैसे रहेगी? सपोज अपन बात करें कपल है, कपल है तो यहाँ पर एक मेल है, एक मेल है तो दूसरा क्या है यहाँ पर फीमेल है। तो मेल और फीमेल की अगर मैं बात करूं जैसे ये नंबर में दो है, तो अगर इनकी जगह दो बच्चे होंगे तो क्या इन्होंने कांस्टेंट रखा है इसको पॉपुलेशन को? हाँ कांस्टेंट रखा है। इसीलिए बोला गया है यहाँ पर हम दो हमारे दो, इससे जो फैमिलीज है वो कैसी रहेगी, स्मॉल फैमिलीज रहने वाली है। Many couples also adopt one child norms. बहुत सारे कपल्स जो है उन्होंने वन चाइल्ड नॉर्म्स भी अपनाया है, यानी कि एक ही बच्चा होना चाहिए, तो उससे जो फैमिली होगी वो क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी, तो पॉपुलेशन पर भी कंट्रोल किया जा सकता है इस पे, ठीक है। और statistically age for marriage male के लिए 21 और फीमेल के लिए क्या है 18 ईयर। अभी चेंज हो गया है, ये पहले का आंकड़ा है, ठीक है। तो एक परफेक्ट क्या होनी चाहिए, एज होनी चाहिए मेल के लिए भी और फीमेल के लिए भी बच्चों, ठीक है ना। तो ये सब चीजें अपन ने स्टार्टिंग का जो इंट्रोडक्शन था चैप्टर का, ये अपन ने देखा है, ठीक है बच्चों। तो इस पूरे चैप्टर में अपन आ, इस पूरे लेक्चर में अपन ने ये देखा, एक छोटा सा मैंने लेक्चर डिजाइन किया है, इस पे अपन ने शुरू का पार्ट देखा है, इसका इंट्रोडक्शन अपन ने देखा है और जो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन है वो अपन ने देखा है, ठीक है बच्चों। इसकी जस्ट बाद वाले लेक्चर में अपन क्या देखने वाले हैं, इसके बाद वाले लेक्चर में अपन इसको स्टार्ट कर रहे हैं कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड से, कि ये जो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हो रहा है इसको कैसे रोक सकते हैं अपन, या फिर ऐसे बोल सकते हैं अनवांटेड प्रेगनेंसी भी इसका एक और रीजन हो सकता है। अनवांटेड प्रेगनेंसी यानी कि सेक्सुअल इंटरकोर्स के ड्यूरिंग जो प्रेगनेंसी कंसीव हो रही है उसको कैसे रोका जा सकता है, तो उससे ही अपन पॉपुलेशन एक्सप्लोजन को भी रोक सकते हैं, जो कि अपन नेक्स्ट लेक्चर में देखने वाले हैं। तो बच्चों जुड़े रहिए हमारे साथ में। आई होप ये वीडियो लेक्चर आपको पसंद आया होगा। बच्चों अगर ये वीडियो लेक्चर आपको पसंद आया तो आप इसको अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए, अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने इस वीडियो को लाइक कीजिए बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बच्चों।